रूस से लगी सीमाओं के पास रेलवे ब्रिज को गिराया गया, रूसी सेना को हथियार भेजने में दिक्कत। यूक्रेन का दावा, जपोरिजिया इलाके में रूसी सेना की 60 गाड़ियों को बर्बाद किया। यूक्रेन ने रूसी सेना के KA-52 helicopter को गिराने का भी किया दावा, एक और हेलीकॉप्टर को पहुंचाया नुकसान। गोमेल की तरफ रूस के घायल सैनिक बसों में जाते दिखे। यूक्रेन के मुताबिक अब तक करीब 2500 रूसी सैनिकों के शव ले जाए गए। चेर्निहिव में खोजी कुत्ते की लड़ाई में बड़ी भूमिका, अब तक 90 से ज्यादा विस्फोटकों की कर चुका है पहचान। युद्ध के 25वें दिन रूस के हमले तेज, कई शहरों में फिर बजे खतरे के सायरन। 20 से ज्यादा शहरों में हवाई हमले का अलर्ट, लगातार बज रहे खतरे के सायरन। रूसी बमबारी के बीच ज़ेलेंस्की ने कहा, जिसने युद्ध किया है शुरू वो भुगतेगा अंजाम। यूक्रेन के मिकोलेव मिलिट्री बेस पर भी रूस ने किया बड़ा हमला, कई इमारतें बनी खंडहर। हमले के बाद मिलिट्री बेस से साफ किया जा रहा मलबा, अब तक 50 शव निकाले गए। हमलों से मारियोपोल में भारी तबाही, ड्रामा थिएटर की तस्वीरें आई सामने। ड्रामा थिएटर में सैकड़ों लोगों ने ले रखी थी शरण, रूस ने दागे रॉकेट। इवांको में रूस ने दागी हाइपरसोनिक मिसाइल, भारी नुकसान। मारियोपोल में रूसी हमलों से भारी तबाही, रूस ने जारी की तस्वीरें। यूक्रेन का दावा, कीव पर पूरा कंट्रोल, सेना की गश्त की तस्वीरें की जारी। 50 घंटे बाद सीरियल हमलों से कीव दहल उठा। कीव में कुछ घंटों में 8 धमाके हुए। कीव में रूसी सेना को यूक्रेनी सेना से जबरदस्त टक्कर, यूक्रेन का दावा, रूसी सेना को रोका। कीव के बॉर्डर इलाकों में रूसी सेना का भारी जमावड़ा, 25 किलोमीटर दायरे में रूसी सेना। यूक्रेनी सेना ने दिए रूसी सेना की तबाही के सबूत, कीव में कई रूसी टैंक बर्बाद दिखे। यूक्रेन ने रूस को भारी नुकसान पहुंचाने का किया दावा, 2 लड़ाकू विमान गिराए। यूक्रेनी मीडिया के हवाले से कहा गया है कि यूक्रेनी सेना ने 3 हेलीकॉप्टर, 3 ड्रोन और 4 क्रूज मिसाइल को भी मार गिराया। यूक्रेन के मिकोलेव में मलबे से एक बच्ची को जिंदा निकाला गया, इमारत मलबे में तब्दील। डोनेट्स्क में भी रूस ने किया बड़ा हमला, यूक्रेन ने एंटी टैंक मिसाइल सिस्टम से हमला किया नाकाम।